नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में UPPCL TG2 का एग्जाम होने वाला है और कंप्यूटर के सेशन में पास होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम कंप्यूटर के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। ये वो क्वेश्चन है जो UPPCL TG2 के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो जो भी दोस्त अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर क्लासेज आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, सीधा क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, वर्ड प्रोसेसर में टेबल के डॉट डॉट में डेटा दर्ज किया जाता है। तो आपको बताना है किस रूप में दर्ज किया जाता है, बताओगे सेल के रूप में। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एक बाइट में कितने बिट होते हैं। अब की आपको बाइट से बिट में बदलना है, बताओगे आठ बिट होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यह कह रहा है कि किसी चार्ट में डॉट डॉट डेटा पॉइंट का संग्रह है या सामान्य रूप से किसी एकल पंक्ति या किसी स्तंभ में मौजूद डेटा संगत करता है, या स्तंभों की सीरीज वर्ग या वर्गों की श्रृंखला या किसी रेखा द्वारा एक दूसरे से जुड़ा क्रॉस हो सकता है। तो ये बताना है किस रूप में हो सकता है। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number C, data series हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किसी पाठ और श्रृंखला, सॉरी, किसी पाठ और संख्याओं वाले किसी प्रो प्रोजेक्टेशन में बहुत अधिक सामग्री दिखानी हो तो निम्नलिखित में से किसका उपयोग सबसे अच्छा है। तो हम किसका उपयोग करके सबसे बेस्ट प्रदर्शित कर सकते हैं। तो आप इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि टेबल का यूज करके। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। जैसा कि यहाँ पर दो विकल्प दिए गए हैं, इसमें बताना है कौन सा सही है। पहला ऑप्शन है इसमें, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि एनिमेशन को केवल एम एस पावर पॉइंट प्रस्तुत के चयनित स्लाइड ऑब्जेक्ट पर लागू किया जा सकता है। अगला है slide chart M S point power point 2016 में व्यू टेबल के तहत दिखाई देता है। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे ए और बी दोनों सही है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि प्रोजेक्टेशन में खूबसूरत बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका सबसे अच्छा है। आपको इसमें सबसे बेस्ट तरीका बतानी है। तो आ, इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे? पर्याप्त जानकारी दिखाने के लिए स्लाइड में 12 से 15 पावर पॉइंट का उपयोग किया जाता है। 12-15 बुलेट पॉइंट का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है वर्ड प्रोसेसर का उपयोग करके कोई डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के स्तंभ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। इसमें आपकी बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें से गलत है, गलत ऑप्शन आपको बताना है। तो इसको पढ़ो, पॉज करके देख लीजिएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर गलत है। कह रहा है कि प्रिंट किए जाने वाले पेज चयनित करने के लिए कंट्रोल पी का यूज करते हैं, जो कि एकदम गलत लिखा गया। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किसी डॉक्यूमेंट में कई प्रकार का शब्द मुंबई है, तो डॉक्यूमेंट के सभी स्थानों पर किस शब्द का तमिलनाडु में बदलना है, तो ऐसा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कमांड यूज करेंगे? आपको ये बताना है कि इसके लिए हम लोग कौन सा कमांड का यूज करेंगे। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? फाइंड और रिप्लेस ऑल का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है किसी स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा ऑप्शन गलत है। क्या बताओगे कि किसी वर्कशीट में डेटा के लिए मूल स्टोरेज यूनिट एक आयताकार सेल है जिसे ग्रिड पैटर्न में व्यवस्थित किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे खुले हुए दस्तावेज में सहेजा जाता है। आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से किसे खुले हुए दस्तावेज में सहेजा जाता है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे? कंट्रोल प्लस यस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेजेंटेशन में प्रत्येक स्लाइड में अपनी कंपनी के लोगो उपयोग करने के लिए आप क्या यूज करेंगे? तो किसका उपयोग करेंगे आपको ये बताना है। तो इसमें बताओगे स्लाइड मास्टर का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कंप्यूटर के किस पीढ़ी में किसी परिपथिक विद्युत परिपथ या तंत्र के लिए इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का उपयोग किया गया था? तो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का यूज हम किस पीढ़ी में किया गया था? इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि तीसरी पीढ़ी में यूज किया गया था। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द किसी वर्ड प्रेजेंटेशन के फॉन्ट विकल्प से जुड़ा हुआ है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? स्लाइड। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है लिनक्स के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे? लिनक्स केवल कमांड लाइन इंटरफेस प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा उचित इंटरनेट ईमेल भ्रष्टाचार नहीं है? जैसा कि चार विकल्प दिए गए हैं, इसको पॉज करके पढ़िएगा। हम यहाँ पर राइट आंसर आपको बता देते हैं कि यह बिना बताए संदेशों को आगे भेजना कि उसे क्यों भेजा जा रहा है और इसका क्या करना है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से क्या ऑपरेटिंग सिस्टम का मूल कार्य नहीं है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपको इसका राइट आंसर बताना है। तो बताओगे एक दूसरे से संबंधित डेटा के सेटअप का प्रबंध करना। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इंटरनेट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें गलत कथन बताने हैं तो बताओगे इंटरनेट के मानक इंटरनेट प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है, जिसे हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज HTML कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण किसी स्प्रेडशीट में एस यू एम फार्मूला का सही रूप है? तो इसका राइट आंसर क्या बताओगे? तो यहाँ पर हो जाएगा सम, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि जब किसी स्प्रेडशीट में खाली सेल में दशमलव संख्या जैसे कि तीन चार पाँच पॉइंट सिक्स सेवन दर्ज किया गया है तो इसे किस प्रकार के लाइन किया जा सकता है? इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे? राइट अलाइन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एस ई ओ का पूरा नाम क्या है? एस ई ओ का पूरा नाम बताना है तो इसमें बताओगे सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ में ये सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले सेशन में पुनः मिलेंगे। नमस्कार।